ये जीवन के अलग अलग पड़ाव, ये सूरज के चक्रों के साथ तालमेल में है, जो लगभग सवा बारह साल के होते हैं। हर सूरज के चक्र पर आपके जीवन के चक्र को बदल जाना चाहिए। अगर आप अपने बच्चों में ये जागरूकता ले आए तो वो इनके साथ कहीं ज़्यादा बुद्धिमानी से निपटेंगे। आपको पता है ये अपने आप नहीं आता। ऐसा कोई रास्ता ही नहीं है। बस एक पीढ़ी पहले तक ही आपको शादी, बच्चों और बाकी सबके बारे में बहुत कुछ सिखाया जाता था। अब हमारी शिक्षा प्रणाली बस यहाँ उद्योग और व्यापार की सेवा के लिए है, इंसानों की सेवा के लिए नहीं। हमारी शिक्षा बहुत बढ़िया इंसान बनाने के लिए नहीं है, ये सिर्फ़ मैनेजर, सुपरवाइजर, डॉक्टर, इंजीनियर बनाने के लिए है।
You're just a cog in the economic machine.
आप बस आर्थिक मशीन का एक छोटा सा पुर्जा है जो काम कर रही है। तो आ, कल सुबह बड़े पैमाने पर शिक्षा प्रणाली को बदलना मुमकिन नहीं है, पर आप अपने और अपने बच्चों के लिए इसे बदल सकते हैं अगर आप इच्छुक हो। वर्णाश्रम धर्म जैसी एक चीज़ हुआ करती थी जो जीवन के चार पड़ावों के लिए एक इंसान को तैयार करती थी। पैदा होने से बारह साल तक बाल्यावस्था कहलाता था। उस दौरान एक बच्चे को कुछ नहीं करना चाहिए, उसे बस खाना, खेलना और सोना चाहिए। कोई एबीसी नहीं, कोई वन टू थ्री नहीं, कुछ नहीं। क्योंकि दिमाग के एक खास आकार तक खिलने से पहले उसमें किसी भी तरह की जानकारी भरना या कोई उद्देश्य डालना, उसमें किसी भी तरह का उद्देश्य डाल देना उसके पूर्ण आकार तक विकसित होने की संभावना को खत्म कर देगा। भारत में शायद हर जगह आम के किसानों में एक विशेष प्रक्रिया होती है। आप देखेंगे कि अगर आप आम के पौधे लगाएँ तो दूसरे साल तक असल में आम के पेड़ या पौधों में फूल आने लगते हैं। आपने इस पर गौर किया है? दूसरे या तीसरे साल में पक्का वो फूलों से लदा होगा। तो जागरूक आम का किसान जनवरी फरवरी के महीने में जाकर सारे फूल तोड़ देगा ताकि वो कभी फल ना बने। पर अगर आप एक तिमाही बैलेंस शीट रखने वाले आदमी हैं तो आप फूलों को गिनेंगे और कहेंगे, ठीक है, यहाँ मैं डेढ़ सौ आम देख रहा हूँ। डेढ़ सौ आम गुणे दस रुपए, पंद्रह सौ प्रति पेड़, मेरे पास दस हज़ार पौधे हैं, आप उनमें फल लगने देंगे। वैसे भी उनमें बहुत अच्छे फल नहीं आएँगे, शायद फल आ भी जाएँ। पर अगर आप ऐसा करेंगे तो वो पेड़ कभी अपने पूरे आकार तक विकसित नहीं होगा। ये कभी अपनी पूरी क्षमता नहीं पाएगा। तो पौधों के लिए भी हमें यह पता है। तो फिर ऐसा क्यों है कि बच्चों के लिए हमें नहीं पता? हमें पता है, पर हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा पड़ोसी के बच्चे से थोड़ा बेहतर हो जाए। ये हमारी बड़ी गंभीर बीमारी है।
Yes.
हमारी समस्या यह है कि हमारी पड़ोसी के बच्चे पहले से ही कह रहे हैं, तीन साल का बच्चा कहता है, मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूँ। तो इसका मतलब है कि आप पूरी दुनिया को बीमार देखना चाहते हैं। एक तीन साल का बच्चा अगर वो कहता है, मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूँ तो सब लोग, अरे मेरे पड़ोसी का बेटा डॉक्टर बनना चाहता, सुनो तुम क्या बनना चाहते हो? अब मुझे नहीं पता,
Yes, tougher, tougher, die.
कुछ तो कहो। यह शिक्षा प्रणाली की बीमारी नहीं है, ये वो बीमारी है जो समाज में घुस चुकी है। शिक्षा प्रणाली तो बस उस जरूरत को पूरा करना चाह रही है। एक बार ऐसा हुआ, मैं चेन्नई में एक कार्यक्रम कर रहा था और हुआ कुछ ऐसा कि हम लोग कुछ शेयरिंग करने के लिए कह रहे थे। एक आदमी एक बड़ा दुखी चेहरा लिए, वो बोलते हैं, मेरी बेटी अपना होमवर्क नहीं करती, मैं उसके भविष्य के लिए बड़ा चिंतित हूँ, उसका क्या होगा, मैं कैसे। उन्होंने इतनी सारी बातें कही। मैंने सोचा शायद उनकी लड़की कॉलेज जाने वाली होगी, उसे कोई समस्या होगी, ठीक है। तो मैंने पूछा, आपकी बेटी कितने साल की है? उन्होंने कहा, साढ़े चार साल की। अरे मैंने कहा, अरे बेवकूफ, पहली बात तो उसे स्कूल ही नहीं जाना चाहिए। अब आपको चिंता हो रही है कि वो अपना होमवर्क नहीं करती है और आपको उसके भविष्य की चिंता है, उसे कैसी नौकरी मिलेगी, कौन उससे शादी करेगा।
You know?
इसलिए हमें समाज में इस चलन को बदलने की जरूरत है, कम से कम आपके जीवन में, कि आपके बच्चे प्रोडक्ट्स नहीं हैं। वो कब कुछ उत्पादन करेंगे? नहीं। सबसे पहले आपको समझना चाहिए कि आपके बच्चे आपके माध्यम से आए हैं, वो आपसे नहीं आए हैं, वो आपके नहीं हैं, वो आपके माध्यम से गुजर रहे हैं। आपको अपने सौभाग्य की तारीफ करनी चाहिए कि वो आपके माध्यम से आए हैं। बस इतनी सी बात है। ये मत मानिए कि वो आपसे आए हैं, आपका उन पर कोई अधिकार नहीं है।
आपका काम उनकी सुरक्षा करना, उनका पालन पोषण करना, जब तक कि वो एक निश्चित स्थान तक नहीं पहुँच जाते, जब तक कि वो खुद नहीं समझ जाते कि ये कैसे करना है। बस इतना। आपका काम ये देखना नहीं है कि आप उनसे कितना निचोड़ सकते हैं। क्या कल वे आपके व्यापार को आगे बढ़ाएँगे? क्या वो वो चीज़ें करेंगे जो आप करने में असमर्थ हैं? नहीं, ये इस बारे में नहीं है। तो ये वर्ण आश्रम धर्म इस तरह था। बारह साल पर आपकी बालावस्था खत्म हो जाती थी। अब आपका ब्रह्मचर्य शुरू होता था, बारह से चौबीस तक। बारह साल का अनुशासन और सीखना। तो इससे पहले कि आपको शिक्षा से शक्ति मिले, आपको हमेशा ब्रह्मचर्य में दीक्षित किया जाता था। ब्रह्मचर्य का मतलब है कि आप ब्रह्मन का मतलब है परम सत्य, चर्य का मतलब है मार्ग। आप परम तत्व के मार्ग पर हैं, इसका मतलब आप हिस्सों में नहीं बटना चाहते। इसका मतलब आप तुम और मैं के मार्ग पर नहीं हैं, आप पूर्ण समावेश के मार्ग पर हैं। हर चीज़ को खुद में शामिल किए बिना आपको शिक्षा की शक्ति नहीं दी जानी चाहिए। आपको अनपढ़ ही रहना चाहिए, यही सबसे अच्छा है, क्योंकि शिक्षा को एक शक्ति देने के तौर पर देखा जाता था। अगर आपको शक्ति दी गई है कि आप चीज़ों के हिस्से करें जो कि हमने आधुनिक दुनिया के साथ किया है, हर नई आने वाली वैज्ञानिक जानकारी और तकनीक सबसे पहले वो मिलिट्री में इस्तेमाल होती है। क्यों? मेरा देश बनाम आपका देश। मेरे पिता <laughs> मेरा भगवान आपके भगवान से बेहतर है, मेरे पिता आपके पिता से बेहतर हैं, क्योंकि एक बार ये बंटवारा हुआ और आपको शक्ति मिल जाती है तो कुल मिलाकर होगा ये कि भद्देपन को बढ़ावा मिलेगा।
Better than you
तो शिक्षा से पहले पहली चीज़ है ब्रह्मचर्य।
So for twelve, twelve and a quarter years, these were synchronized with the solar cycles which are for approximately twelve and a quarter years.
इसलिए बारह, सवा बारह साल तक ये सौर चक्रों के साथ तालमेल में होते हैं, जो लगभग सवा बारह साल का होता है। हर सौर चक्र पर आपके जीवन का चक्र बदल जाना चाहिए। पहले बारह, सवा बारह साल बाल्यावस्था है। जब आप उसे पार करें तो दूसरी शिक्षा और अनुशासन की होती है। उसे पार करने पर 24 साल की उम्र में आप ये तय करते हैं कि आप परिवार में रहकर सांसारिक जीवन जीना चाहते हैं या आप आध्यात्मिक मार्ग पर चलना चाहते हैं। आपका चुनाव है, सामाजिक मजबूरियों से नहीं। हर व्यक्ति अपने गुणों के अनुसार। अब अगर आप इस तरह से बने हैं कि विपरीत चीज़ें आपको अपनी ओर आकर्षित कर रही हैं, तब आप एक व्यवस्थित तरीके से उसे संभालते हैं। आपकी शादी और बच्चे हो जाते हैं, ये और वो होगा। अगले 24 सालों तक आप गृहस्थ आश्रम में हैं। नहीं तो 24 पर आप संन्यासी बनना चुनते हैं। यह तय होता है। एक समय ऐसा था जब 30 प्रतिशत भारतीय आबादी संन्यासी बनने का चुनाव करते थे। 70 प्रतिशत लोग गृहस्थ बनना चुनते थे, जो अपने आप में एक अच्छा जनसंख्या पर नियंत्रण था। तो 48 की उम्र में आप
You undo the grihastha
गृहस्थाश्रम से बाहर आ जाते हैं। <laughs> ये जा चुका है, है ना? क्या आप इसे छोड़ सकते हैं?
<laughs> If you undo it, it's a divorce and instantly you're latching onto somebody else.
अगर आप इसे छोड़ते हैं तो यह तलाक होता है और तुरंत ही आप किसी और को पकड़ रहे होते हैं। दूसरा, मकान बदलते हैं, उस ढांचे को नहीं छोड़ते।
Not leaving up structure.
तो 48 पर आप 12 साल के लिए संन्यास लेते हैं।
Forty-eight, you take twelve years.
तो परिवार के ढांचे को छोड़ते हैं क्योंकि अगर 24 साल की उम्र में आपकी शादी होती है तो जब तक आप 48 के होते हैं, आपके बच्चे
So undo the family structure because if you got married at twenty-four, by the time you're forty-eight, your children are over twenty years of age, they may not
20 साल के ऊपर के होते हैं। हो सकता है वो इसे शब्दों में बोल ना पाएं, पर वो आपको बाहर चाहते हैं।
they want you out.
या वो बाहर जाना चाहते हैं या आपको बाहर चले जाना चाहिए। इन दिनों आप चुन रहे हैं कि वो बाहर जाएं, अमरीकी तरीका।
But in India, the parents chose to go out.
लेकिन भारत में माता पिता बाहर जाने का चुनाव करते थे। जब बच्चे 20-21 साल की उम्र को पार करते थे, माता पिता बाहर चले जाते थे।
Once the children have crossed one year of age, parents move sensible.
ऐसा करना समझदारी है। तो पति और पत्नी जो 24 साल तक साथ रहे, उन्होंने खुद को अलग कर लिया सचेतन रूप से, इसलिए नहीं कि उनके बीच कोई झगड़ा हुआ।
Husband and wife who lived together for twenty-four years, separated themselves consciously, not because they have a fight, consciously separated and there were institutions where people pursue their spiritual process for the next twelve years.
खुद को सचेतन रूप से अलग कर लेते हैं। और ऐसी संस्थाएँ होती थीं जहाँ लोग अगले 12 साल तक अपनी आध्यात्मिक प्रक्रिया के लिए प्रयास कर सकते थे। 60 की उम्र में, अब 12 साल की आध्यात्मिक साधना के बाद, जीवन के अनुभव को देखने के बाद, अब वो फिर से वापस आते हैं।
At the age of sixty, now after twelve years of spiritual sadhana, after having life, now they again came back.
पहली बार उन्होंने शारीरिक और भावनात्मक लालसाओं के लिए शादी की थी।
They got married physical and emotional longings. This time, they once again get married for a completely different reason.
इस बार उन्होंने पूरी तरह एक अलग कारण से फिर से शादी की।
At sixty, there is marriage.
60 पर एक शादी होती है। आज भी लोग एक चीज को बनाए हुए हैं,
Today people are still in particular keeping, you know. They live together and again getting married.
वो एक साथ रह रहे हैं और फिर से शादी कर रहे हैं। नहीं नहीं, सिर्फ तभी जब आप 12 साल के लिए बाहर जाएं और फिर से वापस आएं जागरूकता से।
Only if you go away for twelve years, again come back consciously.
पहली बार जब आपकी शादी हुई थी आप सचेतन नहीं थे, कुछ मजबूरियों की वजह से आपने शादी की थी।
First time married, you were not conscious. Certain compulsions made you marry.
अब आप सचेतन रूप से ये कर रहे हैं।
Now you're consciously getting
वो साथ आए और फिर वे वानप्रस्थ में गए,
They came together and then they went into vanaprastha. Not to live with children or grandchildren, leave them, bless them, go into and live.
अपने बच्चों या पोते पोतियों के साथ रहने के लिए नहीं, उनसे विदा लेकर, आशीर्वाद देकर जंगल में जाना और जीना। यही जीवन की व्यवस्था थी, जो जीने का बहुत बुद्धिमान तरीका था।
Life. Very wise way well, you can't do today, but you must be
खैर, आप ठीक वैसा तो नहीं कर सकते, पर आपको जागरूक होना चाहिए। जिंदगी में अलग अलग पड़ावों पर अलग अलग चीजें महत्वपूर्ण होनी चाहिए।
different things When you're sixty, the same
60 का होने पर अगर आपके लिए वही चीजें महत्वपूर्ण हैं जो 18 में थी, तो इसका मतलब है कि आप अपने जीवन में कहीं नहीं पहुंच रहे हैं ना।
important you're just not getting anywhere in your life, isn't it?
चीजों को बदलना चाहिए और आपको अपने बच्चों को भी ऐसा बनाना चाहिए जैसा कि ये है।
You must make your children how it is.
अगर आप बस इतनी जागरूकता अपने बच्चों में ले आएं, अभी वो जिस चीज से गुजर रहे हैं वो बस एक दौर है, ये सब कुछ नहीं है,
If you just bring this awareness right now what they are going through is a phase, it's not everything. They will conduct it.
तो वो इसे ठीक से चलाएंगे।
पर क्योंकि उस पल में जब उनकी बुद्धि पर उनके हॉर्मोन्स का कब्जा होता है तो वो सोचते हैं यही सब कुछ है। अगर आप उनसे कहें, ये ठीक है, मैं भी इससे गुजरा हूँ, तुम भी इससे गुजर रहे हो, ये ठीक है, ये बस एक दौर है। तो ये ज़िंदगी के अलग अलग पड़ाव हैं। बहुत कम उम्र में अगर वो इस ओर सचेत हो जाएँ तो वो इससे आज के बजाय कहीं ज़्यादा बुद्धिमानी से निपटेंगे। और लोग इतने मजबूर नहीं होंगे जितने कि वो हैं।